नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की सिटामिन 50MG टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, सिटामिन 50MG टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और सिटामिन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी दिस्कस क करेंगे की सिटामिन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए, सिटामिन एक ब्रैंड नेम है, सिटामिन टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन सीटागलिप्तिन 50MG होता है, सिटामिन टैबलेट का उप्योग टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है, सिटामिन टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को कम करती है, शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वजह से kidney damage हो सकती है, आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे damage हो सकती है, इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, खाना खाने के दो घंटे बाद एक normal व्यक्ति का blood sugar level 140 से कम होता है, खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का blood sugar level 140 से लेकर 200 के बीच में है, तो वह व्यक्ति परी diabetic stage पर है, परी diabetic stage पर sugar level को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है, परी diabetic stage पर sugar level को नियंत्रण में करने के लिए regular exercise और lifestyle व खान पान में बदलाव करके blood sugar level को न 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को diabetes की समस्या है, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में sitamin tablet की वज़ से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे जुकाम होना, खासी होना, गले या फेफरों में infection होना, कब्स होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, शरीर के जोडों वा मासपेशियों में दर्ध होना, कमर में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आधी side effects sitamin tablet की वज़ से हो सकते हैं, इ सकता है, sitamin tablet की वज़ से allergic reaction भी हो सकता है, यदि आपको sitamin tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली, त्वचा पर रैशिस या एकदम से बुखार होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्ष ले की sitamin tablet को कैसे लेना recommended होता है, sitamin tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, sitamin tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए, आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Blood Sugar को नियंतरन में करने के लिए शुरुआत में sitamin 50 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सला देते हैं, लेकिन Blood Sugar के लेविल की गंभीरता ज्यादा होने पर Dr. Sitamin 100 mg tablet को भी दिन में एक बार लेने की सला दे सकते हैं, sitamin tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक् अब हम discuss करेंगे की sitamin tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको sitamin tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए, चिंता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए, और यदी आपक शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए, टाइप 1 diabetes होने पर, कोई surgery होने पर, diabetic coma होने पर और diabetic ketosis होने पर sitamin tablet को लेना recommended नहीं होता है, ब्लडर शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको sitamin tablet को लेने के बाद खाने को skip नहीं करना चाहिए, औ और आपको sitamin tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए, प्रेगनेंट महिलाओं में blood sugar के level को नियंत्रन में करने के लिए insulin को ही सबसे सुरक्षित माना गया है, प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए sitamin tablet का सेवन करना recommended न और अगर आपका sitamin tablet से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं